हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सब लोग बहुत मस्त होंगे और काफ़ी सारा व्यस्त होंगे। आज तो डेफिनेटली आप लोग व्यस्त होंगे क्योंकि आज है मकर संक्रांति और आप लोगों को मकर संक्रांति की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। और कैसी जा रही है? हमारी तो बहुत मस्त जा रही है। मतलब आज वर्किंग है, यहाँ पे तो छुट्टी होती नहीं मकर संक्रांति की तो पूरा मतलब दिन ये स्कूल इन लोगों का चल रहा है और ऑफ़िस चल रहा है, उसके बाद भी जो टाइम बच रहा है उसी में हम लोग एक्स्ट्रा मेहनत करके और इस फेस्टिवल को मनाने का, आज बेस्ट बनाने का पूरी कोशिश करेंगे। और इस वाले ब्लॉग में, इस वाले वीडियो में मैं आपसे रेसिपी सेपरेट शेयर कर देती हूँ, क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाती है और हम लोगों की पूरी मस्ती आप दूसरी वीडियो में देखिएगा। तो आप रेसिपी देख के आइए और मुझे ज़रूर बताइए कि आपको कैसी लगी। और रेसिपी क्योंकि हम लोग खा चुके हैं मतलब हम लोगों का लंच हो चुका है तो मैं आपसे अभी बता देती हूँ, बहुत ही मज़ेदार था। और रेसिपी को पूरी देखिए और जैसे मैंने बताया है वैसे बनाइए। और कुछ सजेशन है तो आप बता सकते हैं कमेंट्स के ज़रिए। और मेरी वीडियो अच्छी लगे तो आप ज़रूर शेयर करिए उसको अपने फ्रेंड्स से और रिलेटिव से बताइए मेरे चैनल के बारे में। और फिर बेस्ट विशेष के साथ आपको यहीं पे मैं रेसिपी शुरू करती हूँ और फिर ज़रूर बताइएगा मुझे। तो ये देखिए प्रिपरेशन मैंने कर ली है खिचड़ी बनाने के लिए। यहाँ पे देखिए तो ये देखिए थोड़ा मिर्च, लहसुन, अदरक और अदरक का इतना ही टुकड़ा मैं डालूँगी अभी मतलब इसका आधा और ये लहसुन, ये सब बहुत ज़रूरी है सर्दियों में अदरक, लहसुन बहुत अच्छा होता है। और यहाँ पे देखिए मेरे हरे हरे मटर एकदम मस्त, कितने सुंदर चमकदार लग रहे हैं फ्रोजन में और इसमें बहुत ज़मीन आसमान का अंतर होता है। तो ये प्याज भी जाएगा तड़के में और ये मटर को मैं आधा से मतलब कि तीन हिस्सा इसका थोड़ा सा मैं पीस लूँगी मतलब थोड़ा सा चंक्स वाले, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करूँगी, थोड़े से चंक्स बाकी रहेंगे, थोड़ा मोटा रहेगा और बाकी थोड़े खड़े डालूँगी। और यहाँ पे देखिए बहुत सारा धनिया ले लिया है मैंने, धनिया बहुत सारा जाएगा और सारे का पेस्ट बनेगा, खड़ा डालने की ज़रूरत नहीं है, सारा ही आप मतलब पेस्ट बना के डाल सकते हैं। और यहाँ पे मैंने आलू काट लिया, ये आलू जब मुंह में जाता है ना वो खिचड़ी में तो बहुत अच्छा लगता है। तो ये अगर पसंद हो तो आप डालिए, नहीं पसंद हो तो स्किप कर सकते हैं। और ये टमाटर एकदम बढ़िया, और ये गोभी जाएगी। और मैं आपको मसाले वाली खिचड़ी बना के दिखाती हूँ। रेसिपी आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा और बहुत ही टेस्टी होती है। और स्पेशल खिचड़ी के दिन हम लोग ये वाली रेसिपी ज़रूर बनाते हैं और आप भी किसी भी दिन बना सकते हैं। सर्दियों में स्पेशल मटर है तो बहुत ही ज़्यादा फ्लेवर आता है इससे। और बस शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले इसको सरसों के तेल में बनाते हैं। सरसों का तेल बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ पे देखिए सरसों का तेल डाल लिया है और अच्छे से तेल डालेंगे। ये देखिए पैन में मैंने अच्छे से मतलब क्वांटिटी थोड़ी डाल दी है और तेल को अच्छे से गर्म करेंगे। तो यहाँ पे देखिए तड़के के लिए मैंने लिया है तेजपत्ता, इलायची, दोनों तरह की इलायची, बड़ी छोटी और जीरा, मरीच और ये थोड़ा सा लौंग और ये थोड़ा सा ये दालचीनी और ये तड़के में जाएगा। तड़का मस्त होना होता है तो खिचड़ी मस्त बनेगी एकदम। और ये देखिए, ये मेरा धनिया, क्या बोलते हैं यार, तड़के के समय मैं डर जाती हूँ। मिर्च, अदरक और लहसुन का ये जो फ्रेश आप कूट के डालते हो ना, जो फ्लेवर आता है ना,
एकदम मस्त।
देखिए वही मैं बता रही थी ना कि जो आप तड़का ऐसे देते हैं अदरक, लहसुन, मिर्च का, वो फ्लेवर बहुत ही धमाकेदार होता है। और इसको अच्छे से तो यहाँ पे देखिए इसको थोड़ा लाइट ब्राउन करेंगे। होने के बाद ये देखिए प्याज डाल दे रहे हैं। प्याज को अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए यहाँ पे तो यहाँ पे अभी वो आलू और गोभी भी डाल देंगे। इसको अच्छे से भुनना है। इसका एकदम आधे से ज़्यादा एटी परसेंट इसको पका लेंगे। तो यहाँ पे इसी स्टेज पे नमक डाल दिया है, क्योंकि ये नमक डालने से ना कोई भी चीज़ अच्छे से जल्दी पकने लगती है। तो यहीं पे नमक डाल दिया है। और यहीं पे थोड़ा सा मटर खड़ा वाला थोड़ा ही डाल रही हूँ ज़्यादातर मैं। इसको ग्रीन कलर भी मुझे चाहिए, बहुत ही अच्छा सा ग्रीन कलर। तो थोड़ा सा मैं डाल रही हूँ और ये देखिए भुनना बहुत अच्छे से है इसको। हाई फ्लेम पे भी भून सकते हैं क्योंकि प्याज के साथ है ना तो प्याज भी गल जाना चाहिए। तो ये धनिया पीस लिया है, एकदम अच्छे से पेस्ट बना लिया है। और यहाँ पर ये देखिए, ये ये वाला पेस्ट ऐसा चाहिए मतलब बहुत ज़्यादा पिसा हुआ नहीं है, काफ़ी सारा इसमें है क्रंची जैसा। तो ये मटर अभी इसमें मैंने डाल दिया है, ये देखिए, मटर डाल दिया है। और यहाँ पे इसी स्टेज पे थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर और हल्दी डालेंगे। तो थोड़ी हल्दी, ये देखिए, और थोड़ा गरम मसाला पाउडर डालेंगे, दो चम्मच के करीब। ये छोटा, बहुत छोटा चम्मच है मेरा। ये देखिए, अब इसको भुनने के लिए छोड़ देंगे। थोड़ी देर भुनने के बाद फिर इसमें टमाटर और धनिया डालेंगे। इसका रॉपन जो है वो चला जाएगा फिर।
तो यहाँ पे अभी धनिया का और उसका जो पेस्ट है, धनिया का, प्योर धनिया का ही है, उसका कुछ नहीं है। और यहाँ पे हम टमाटर भी डाल देंगे। और ये देखिए, पूरा ग्रीन ग्रीन हो गया है, ग्रीनम ग्रीन हो गया है। बहुत ही अच्छा लगता है ये ग्रीन ग्रीन। यहाँ देखिए, टमाटर को भी मैंने डाल दिया है। ये देखिए। तो इसको बहुत अच्छे से अब हमने भून लिया है सारे मसालों के साथ। इसका जो कच्चापन था, वो ख़त्म हो गया है। ये देखिए। और अब इसमें डाल देंगे एक कटोरी, छोटी कटोरी से मैंने चावल लिया है। वो डाल के अच्छे से अभी चला के इसके साथ भी दो मिनट भून के और फिर इसमें पानी डालेंगे। यहाँ पे देखिए दोस्तों, अभी पानी डालेंगे हम लोग। यहाँ पे। तो इसको देखिए ऐसे खुले में पकाएँगे क्योंकि बहुत ज़्यादा ये फटकता है तो थोड़ा सा ऊपर पानी आता है मतलब छींटा आता है और बहुत बंद करेंगे तो वो बॉयल करके ऊपर भी आने लग सकता है। ऐसे पकाएँगे, धीमी आंच पे धीरे धीरे पकाएँगे। तो ये देखिए यहाँ पे हमारे चावल लगभग पक चुके हैं और ये देखिए हमारी खिचड़ी लगभग तैयार है, थोड़ा सा और खिलेगा क्योंकि चावल पकने में ना टाइम लगता है, ये छोटे वाले चावल हैं। तो ये देखिए हमारी रेसिपी आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा ये रेसिपी। और देखिए इसीलिए मैंने बर्तन बड़ा लिया था, ये बहुत ही ज़्यादा वो होता है, खिचड़ी है ना तो ऊपर तक आता है। और आराम से बनाने के लिए आपको बड़े बर्तन की ज़रूरत तो पड़ती है। आराम से थोड़ा सा और पकेगा और बस हमारी खिचड़ी रेडी। तो ये देखिए दोस्तों, फाइनल थोड़ा रेस्ट करने के बाद ये देखिए, ये कंसिस्टेंसी जो है यही होनी चाहिए। और ये मैं निकालती हूँ अद्दू के लिए सबसे पहले। सबसे पहले अद्यांत के लिए गर्मा गर्म खिचड़ी। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, ढेर सारा मैंने घी डाल दिया है। तो इस खिचड़ी में जितना आप घी डालेंगे और भी मज़ा आने वाला है। एकदम ऐसे खाइए, खूब सारा घी डाल के, और बहुत ही टेस्टी बना है। ये देखिए, तो मैं अद्यांत को खिलाने जा रही हूँ, इसलिए ज़्यादा घी डाला है। हम लोग थोड़ा कम डालेंगे, लेकिन जितना ही घी डालेंगे उतना ही मज़ा आता है। ये देखो घी मेरा एकदम बह रहा है और मस्त है। ज़रूर ट्राई करिएगा ये खिचड़ी रेसिपी इन सर्दियों में। यहाँ पे देखिए अद्यांत आज रिव्यू देने वाले हैं, कैसा बनी है खिचड़ी। अदू हम्म?
बस बनी है।
मस्त बनी है? पसंद है आपको?
हाँ।
बहुत ज़्यादा कि थोड़ा?
बोसा।
है?
बोसा।
और ये खिचड़ी मतलब एकदम हेल्दी है बच्चों के लिए। आप जैसे थोड़ा सा मिर्च मसाला कम डाल सकते हैं। और मिर्च कम डाल हम लोग वैसे भी ज़्यादा नहीं डाले हैं मतलब थोड़ा चटपटा होता है तो आप और भी कम कर देंगे। हाँ खा के। हाँ घी मिलाना पड़ेगा बाबू। हम्म? तो यहाँ पे देखिए भाई बहुत ही मज़ेदार अद्दू का मस्त मस्त ये देखिए खिचड़ी। और पूरी ग्रीन ग्रीन खिचड़ी है ग्रीन खिचड़ी।
हाँ।
हाँ?
आप आप ही कहा के देखिए इसको।
आप भी खा के देखिए हम भी खाते हैं। चलो जी हम भी खा लेते हैं। और ये एक एक दाना देखिए ये कंसिस्टेंसी जो आई है ना एकदम परफेक्ट है और गर्मा गर्म घी डाल के आप खाइए।
कहाँ के देखिए।
हम्म, हम्म, हम्म।
कीजिए हमारे वीडियो के लिए।
Bye bye.
लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए।
जोश लाता है मेरे ब्लॉग में।
Amazing guy! Amazing guy!
देखो देखो देखो। लाइक शेयर सब्सक्राइब
Amazing! Amazing guy!
ये देखिए देखिए।
Amazing guy!
लाइक सब्सक्राइब।